हाय गाइस, इस वीडियो में हम avalanche के बारे में देखेंगे। तो रिसेंटली अभी न्यूज़ में कुछ दिन पहले चल रहा था कि sikkim में लिपुलेख जो पास है उसके पास में एक बड़ा सा avalanche आया था। avalanche या आज जिसको snow स्टॉर्म भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर इसको डिफाइन करना हो तो हम लोग avalanche को डिफाइन करते हैं, a heavy mass of snow slides over mountain slope under the influence of gravity. मतलब ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में एक बहुत हैवी मास snow का जो माउंटेन स्लोप पे स्लाइड करता है उसी को हम क्या बोलते हैं, avalanche बोलते हैं, ठीक है। इस avalanche के रास्ते में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर, पेड़ वगैरह जो कुछ भी आता है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, उसको तोड़ तोड़ देता है, ठीक है, और उसको पूरी तरीके से snow कवर कर देता है। तो क्या मैंने बताया avalanche का definition, a heavy mass of snow slides over mountain slope under the influence of gravity, ठीक है। तो आइए हम देखते हैं डायग्राम के थ्रू कि avalanche होता कैसे है। तो सपोज करिए ये माउंटेन का क्रॉस सेक्शन है, ठीक है, किसी भी माउंटेन का ये क्रॉस सेक्शन है। माउंटेन जिस साइड पे माउंटेन विंड को सबसे ज़्यादा फेस करता है उसको हम विंडवर्ड साइड बोलते हैं, ठीक है। मतलब इधर जिधर से विंड्स यहाँ पे टकराती हैं आके सबसे ज़्यादा, उसको हम विंडवर्ड साइड बोलते हैं। और जिधर से अब विंड्स क्या होती हैं, सबसाइड करती हैं, ठीक है, सबसाइड करती हैं मतलब नीचे की तरफ फ्लो होती हैं, उसको हम लीवर्ड साइड बोलते हैं। तो जनरली जो avalanches होते हैं वो लीवर्ड साइड पे मोस्टली देखा गया है कि लीवर्ड साइड पे ज़्यादा avalanches आते हैं, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या हो सकता है, जैसे ये देखिए माउंटेन है, माउंटेन का ये जो आप रीजन देख रहे हैं ये ओल्ड snow कवर है, मतलब इस बहुत पुराना snow इस पर जमा हुआ है, ठीक है। अगर इसके ऊपर बहुत सारा snowfall हो रहा है, मतलब वो जो snow कवर है उस जो snow है यहाँ पे वो एक्यूमुलेट हो जाएगा बहुत ज़्यादा, ठीक है। और snow एक्यूमुलेट बहुत ज़्यादा snow एक्यूमुलेट होने की वजह से अगर मान लीजिए इस पर कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है, इस स्लोप पे कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है, या तो टेम्परेचर बढ़ गया, मैंने बताया कि ये मतलब लीवर्ड साइड में ज़्यादा आता है और विंडवर्ड साइड में कम आता है। लीवर्ड साइड में ज़्यादा आने का मतलब क्या है, विंड भी हो सकता है, अगर विंड बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही है तो क्या हुआ, इसको ये जो snow एक्यूमुलेट हो गया है उसको तोड़ सकती है, या इन जो लीवर्ड साइड में जो विंड चल रही है इनकी वजह से टेम्परेचर भी इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। मतलब स्लोप का मान लीजिए ये जो snow, ये ओल्ड snow कवर है ना, इसका ये जो स्लोप आपको दिख रहा है, तो अगर यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया, मतलब ये जो बर्फ़ होगी ये इसके जो snow होगा वो स्लाइटली गलने लगेगा, ठीक है, लिक्विफाई होने लगेगा। तो इसके ऊपर जो snow होगा वो अभी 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 जल्दी जल्दी वो एक्यूमुलेट हुआ है और वो सॉलिडिफाइड है, तो क्या होगा इसके ऊपर कहीं ना कहीं स्क्रॉल होना शुरू कर देगा, ठीक है। और जब स्क्रॉल होगा तो बड़ा सा snow टूट जाएगा, उसको हम स्लैब भी बोलते हैं, ठीक है। और जब ये टूटेगा तो अंडर ग्रेविटी क्या होगा, जो माउंटेन स्लोप है उस पर क्या करेगा, स्लाइड करेगा, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, avalanche बोलते हैं।
तो आइए देखते हैं कि इसके मतलब क्या कॉजेज हो सकते हैं, क्यों इतने ज़्यादा avalanches आ रहे हैं, ठीक है। जैसे हिमालय वाला रीजन काफ़ी ज़्यादा फ्रेजाइल है, वहाँ पे काफ़ी avalanche आते रहते हैं, ठीक है। तो अगर नेचुरल केसेस देखें तो इसका सबसे पहले माउंटेन का ट्रेन, उसकी टोपोग्राफी, मतलब टोपोग्राफी कैसी है, मतलब ज़्यादा स्टीप स्लोप है या नैरो स्लोप है, तो स्लोप पे डिपेंड करता है। snow कवर कैसा है, मतलब पुराना snow कवर है या अभी जल्दी जल्दी बहुत ज़्यादा snowfall हुआ है उसकी वजह से जो snow कवर है, ठीक है, जो बहुत ओल्ड snow कवर होगा वो काफ़ी, अगर देखा जाए तो काफ़ी वीक होता है, वहाँ पर ज़्यादा चांसेस होते हैं avalanche आने के, ठीक है। विंड की स्पीड पर भी डिपेंड कर सकता है, ठीक है। टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है। अगर ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो उससे टेम्परेचर बढ़ेगा, और टेम्परेचर जाहिर सी बात जो बढ़ेगा तो क्या होगा, ये जो snow कवर है वो धीरे धीरे लिक्विफाई होना शुरू कर देंगे, ठीक है। और जब लिक्विफाई होंगे तो जाहिर सी बात है ये स्लैब्स में ब्रेक होंगे, और जब टूटेंगी तो स्लोप पे होंगी तो ये स्लाइड करेंगे, ठीक है। इससे बहुत सारे avalanche आएंगे। और एंथ्रोपोजेनिक रीजन की बात करा जाए, मतलब ह्यूमन फैक्टर की बात करा जाए तो डिफॉरेस्टेशन हो सकता है, ठीक है, बॉम्बिंग हो सकती है, स्लोप कटिंग हो सकता है, मतलब किसी भी स्लोप कट करके वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, विंटर स्पोर्ट्स में माउंटेनियरिंग वगैरह होती है, ठीक है, तो इससे पॉल्यूशन वगैरह भी होता है, और इससे ट्रिमिंग करना, पेड़ों को काटना, ये सारी एंथ्रोपोजेनिक रीजन है जिनकी वजह से ये avalanches बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। और ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है मतलब टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो क्या होगा, जो ये जो snow कवर है वो धीरे धीरे डिके होने लगेगा, गलने लगेगा, ठीक है, लिक्विफाई होने लगेगा। जो लिक्विफाई होगा तो ऊपर जो नीचे की सतह है वो कमज़ोर होगी, और ऊपर वाला जो बर्फ़ एक्यूमुलेट हुआ है वो क्या होगा, वो स्लाइड करने लगेगा, ठीक है। तो इससे बहुत ज़्यादा avalanches आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और avalanches की वजह से इम्पैक्ट क्या पड़ता है, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन इसके रास्ते में। अब जो सपोज करिए ये हैवी snow कवर है, ठीक है, ये एक्यूमुलेट हो चुका है यहाँ पे, और किसी रीजन से वजह से टेम्परेचर हो सकता है, विंड की वजह से हो सकता है, ये वाला जो पूरा रीजन, ये वाला बर्फ़ का जो snow कवर है ये टूट गया। अब इसको बोलेंगे हम लोग स्लैब। अब ये स्लैब जो होगा बहुत तेज़ी से इस माउंटेन स्लोप पे क्या करेगा, स्लाइड करेगा, ठीक है। अब इसके रास्ते में जो भी पेड़ आएंगे, घर आएंगे, उनको क्या करेगा, डिस्ट्रॉय करके रख देगा। तो इससे बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी लॉस तो होगा ही, डेथ वगैरह भी होगी लोगों की, ठीक है, पेड़ वगैरह सब snow कवर्ड हो जाएंगे। तो ये इसके इम्पैक्ट है, ठीक है। तो अगर मिटिगेशन की बात किया जाए तो हम लोग को ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज को रोकना पड़ेगा, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करना पड़ेगा, एफॉरेस्टेशन बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी, ठीक है। और यहाँ पे प्रॉपर असेसमेंट होना चाहिए कि मतलब जो स्लोप एरिया है वहाँ पे कुछ वहाँ पे जो सेटलमेंट्स है वहाँ हो कि ना हो, ठीक है। तो ये बहुत सारे कुछ मिटिगेशन प्रोसेसेस हैं जिनकी वजह से इसको कंट्रोल तो नहीं किया जा सकता, पर इससे होने वाले जो नुकसान है उनको कम किया जा सकता है, मिटिगेट किया जा सकता है, ठीक है।